Question number two में हमें यहाँ पे कुछ पार्ट्स दिए गए हैं जिनका हमें प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है। तो इसके फर्स्ट पार्ट में हमें किस किस का प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है, a plus one, a minus one and a square plus one का। एंड इसका हम यहाँ पे प्रोडक्ट फाइंड आउट करेंगे इस आइडेंटिटी का यूज करते हुए। तो यहाँ पे क्या है, a plus b multiply a minus b it is equal to a square minus b square. यहाँ पे हम यूज करेंगे किसका, ग्रुपिंग प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लीकेशन का, ठीक है ना, मीन्स एसोसिएटिव लॉ का। तो यहाँ पे फर्स्ट में कर लेते हैं हम पहले इन दो का मल्टीप्लाई, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसको कंसिडर करते हैं हम a एंड वन को कंसिडर करते हैं b, इसी तरह से यहाँ पे a और यहाँ पे b। तो ये क्या बन गया हमारे पास, a plus b and multiply a minus b, ये वाली आइडेंटिटी, ठीक है ना। तो ये क्या होती है, a square minus b square. तो अब देखिए आगे हम इसमें करते हैं, a की जगह हम राइट कर लेते हैं a को एंड इसका स्क्वायर एंड माइनस क्या है यहाँ पे, ये है वन, b की जगह राइट करते हैं वन को और इसका स्क्वायर, ठीक है। आगे यहाँ पे क्या है, ये है हमारे पास ए स्क्वायर प्लस वन, तो इसका कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा a square and minus one का स्क्वायर हो जाएगा वन, ठीक है। अगला ले लेते हैं यहाँ पे, ये है हमारे पास ए स्क्वायर प्लस वन। अब देखिए यहाँ पे जो ये ए स्क्वायर है इसको कंसिडर करते हैं हम क्या, ए एंड वन को कंसिडर करते हैं बी, उसी तरह से ये ए एंड ये बी, क्या हो गया a minus b and a plus b. तो ये वाली आइडेंटिटी का यूज करेंगे हम a square minus b square, ठीक है। तो ए की जगह हम क्या राइट करते हैं, ए की जगह राइट करते हैं हम ए स्क्वायर, ठीक है। तो इसके, इसका स्क्वायर निकालेंगे इसमें यूज करके, एंड यहाँ पे माइनस का साइन, बी की जगह राइट करते हैं हम कितना, वन एंड इसका स्क्वायर। तो ये क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर का स्क्वायर होगा a to the power four and minus one का स्क्वायर होगा वन। तो इन तीनों का जो प्रोडक्ट है हमारे पास कितना आएगा, a to the power four minus one. इसका अगला पार्ट देखते हैं हम, ये क्या है, a plus x, second part है इसका a plus x multiply a minus x and a square plus x square, ठीक है। तो यहाँ पे हम एसोसिएटिव लॉ का यूज करते हैं, तो यहाँ पे हम ग्रुपिंग कर देते हैं किसकी, a plus x and a minus x की, ठीक है। अब देखिए इसको कंसिडर करते हैं हम ए एंड इसको कंसिडर करते हैं बी, उसी तरह से ये ए एंड ये बी, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया a plus b multiply a minus b, तो ये वाली आइडेंटिटी का यूज करेंगे, ये होती है a square minus b square, ठीक है ना। इन दोनों का product a plus b and a minus b का यहाँ से लिया हमने। आगे देखिए हम इसमें क्या करेंगे, ए की जगह राइट करते हैं हम कितना, ए, तो इसका स्क्वायर एंड माइनस बी की जगह राइट करते हैं हम कितना, एक्स, इसका स्क्वायर, ठीक है। तो आगे क्या है यहाँ पे, ये है अगला a square plus x square. अब देखिए इसको क्या राइट कर लें, a square minus x square and यहाँ पे है a square plus x square. तो यहाँ पे हम क्या करें, अभी ए स्क्वायर को कंसिडर कर लें ए एंड एक्स स्क्वायर को कंसिडर कर लेते हैं बी, उसी तरह से इसको ए एंड इसको बी, तो a minus b and multiply a plus b, ये वाली identity a square minus b square, ठीक है। तो इसमें पुट कर लेते हैं हम इसको, तो यहाँ से क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, ठीक है ना, ए की जगह ए स्क्वायर एंड इसका भी स्क्वायर, माइनस क्या करेंगे, बी स्क्वायर, तो बी की जगह हम क्या राइट करें, एक्स स्क्वायर राइट करें एंड इसका स्क्वायर। तो ए स्क्वायर का स्क्वायर हो जाएगा a to the power four and minus का साइन एक्स स्क्वायर का स्क्वायर हो जाएगा ये x to the power four, ठीक है। तो इन तीनों का प्रोडक्ट हमारे पास आएगा a to the power four minus x to the power four. इसके थर्ड पार्ट में हमें इनका प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है इस आइडेंटिटी का यूज करके। इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ग्रुपिंग प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लीकेशन का यूज करेंगे। तो यहाँ पे पहले इनकी ग्रुपिंग करते हैं फर्स्ट टू की, ठीक है। तो इनकी ग्रुपिंग करते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो ये x है इसको कंसिडर कर लेते हैं a and one upon x को कंसिडर करते हैं b। उसी तरह से यहाँ पे इसको a एंड इसको b। तो देखिए यहाँ पे क्या बन गया ये a minus b and multiply a plus b, ये वाली आइडेंटिटी, ठीक है ना। ये क्या होती है हमारे पास, a minus b multiply a plus b, a square minus b square, ठीक है। तो अब देखिए इसमें आगे क्या करते हैं, a की जगह हम राइट कर लेते हैं किसको, x को, ठीक है। a की जगह x को राइट कर लेते हैं तो इसका स्क्वायर एंड माइनस b की जगह राइट कर लेते हैं हम किसको, वन अपॉन एक्स को एंड इसका स्क्वायर, ठीक है। आगे यहाँ पे है ये x square plus one upon x square. अभी देखिए यहाँ पे ये क्या बन गया, एक्स स्क्वायर एंड माइनस ये हो जाएगा वन का स्क्वायर वन एंड एक्स का एक्स स्क्वायर, ठीक है। एंड ये x square plus one upon x square. यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर को हम कंसिडर कर लेते हैं a and one upon x square को कंसिडर कर लेते हैं बी। उसी तरह से इसको ए एंड इसको बी। तो यहाँ पे क्या बन गया, a minus b and a plus b, ठीक है। A minus b multiply a plus b, ये वाली आइडेंटिटी है a square minus b square. तो यहाँ पे हम इसका यूज करेंगे a square minus b square का, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, ए की जगह हम राइट कर लेते हैं किसको, एक्स स्क्वायर को, तो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर एंड माइनस बी की जगह राइट कर लेते हैं हम वन अपॉन एक्स स्क्वायर को एंड इसका स्क्वायर। तो यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा x to the power four and minus one का स्क्वायर होगा one and x to the power two, इसका होल, इसका जो स्क्वायर है वो क्या बनेगा, x to the power four. तो इन तीनों का जो प्रोडक्ट है हमारे पास कितना आएगा, x to the power four minus one upon x to the power four. इसका फोर्थ पार्ट है हमारे पास, ये क्या है, एक्स क्यूब। फोर्थ पार्ट क्या है इसका, x cube minus one upon x cube and x cube plus one upon x cube and multiply यहाँ पे है x to the power six plus one upon x to the power six, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रुपिंग कर लेते हैं हम फर्स्ट टू की, ठीक है ना। फर्स्ट टू की ग्रुपिंग कर लेते हैं, इनको हमें मल्टीप्लाई करना है पहले। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये इसको कंसिडर कर लेंगे a and one upon x cube को कंसिडर करेंगे बी, उसी तरह से इसको ए एंड इसको बी कंसिडर करेंगे, ठीक है। अब देखो a minus b and multiply a plus b, ये वाली आइडेंटिटी है यहाँ पे, तो यहाँ पे इसको राइट कर लेते हैं, इसका क्या हो जाएगा, a square minus b square, ठीक है। तो क्या करें यहाँ पे, ए की जगह हम राइट कर लेते हैं एक्स क्यूब, क्या राइट कर लेंगे, एक्स क्यूब और इसका स्क्वायर, ठीक है, एंड माइनस बी की जगह राइट कर लेते हैं one upon x cube and इसका स्क्वायर, ठीक है।
आगे हमारे पास है x to the power six plus one upon x to the power six. Clear? इसमें आ जाता है हमारे पास x क्यूब का स्क्वायर हो जाएगा x to the power six, power को मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, एंड यहाँ पे माइनस वन का स्क्वायर वन होगा एंड एक्स क्यूब का स्क्वायर होगा x to the power six, and यहाँ से x to the power six plus one upon x to the power six. अब देखिए यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, इस x to the power six को कंसिडर करते हैं a एंड इसको कंसिडर करते हैं b, ठीक है, उसी तरह से ये a एंड ये b, तो क्या हो गया a minus b and multiply a plus b, तो ये वाली आइडेंटिटी यूज करेंगे, ये हमारे पास होती है a square minus b square, ठीक है भाई। अब देखिए ए की जगह राइट कर लेते हैं हम कितना, x to the power six and इसका स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पे माइनस का साइन एंड बी की जगह राइट कर लेते हैं हम one upon x to the power six and इसका स्क्वायर। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे x to the power six का जो स्क्वायर है सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा x to the power twelve minus one का square one and x to the power six का हो जाएगा x to the power twelve. तो इन तीनों का जो प्रोडक्ट है हमारे पास इतना आएगा।